कि पिनिल की केम का प्रापरटी में अगला रियक्शन कोलवे इसमिट रियक्शन इसी को कार्बागजिलेशन करते हैं क्योंकि इसमें कारबागजिली क्रूप जुड़ता है देखिए क्या होता है कोलबे इसमिट रियक्शन वेन फिनाक्साइड इज हीटेड विद कार्बन डाइक्साइड CO2 अंडर प्रेशर ए कार्बाग्जिली ग्रूप इस इंटोड्यूच इन आर्थो पोजीशन टू दा ओयच ग्रूप दिस रियक्शन इस काल्ड कोलबे यह यहल है कोलबे इसमिट रियक्शन देखिए हम फिना आक्साइड आयन को फिना आक्साइड आयन को फिना आक्साइड आयन को क्योंकि यहां से यह रिपलेस हो जाएगा तब इसके उपर माइनस चार्ड जाएगा तो हम फिना आक्साइड आयन को TIT करते हैं किसके साथ 번 SEC Time oxide iron को TIT करते हैं Carbon dioxide के साथ या आफ लिखे आप या या तो आप यहाँ पर OH लिख लीजिए OH है इसको हम Bayed के साथ TIT करदे NaOH NaOH है तो तरह या More Electronegative Oxygen है तो इसका लिव्टाण ले लेका तो यह H प्लस के रूप में बाहर आएगा और यह इसके साथ जाकर H2O के रूप में बाहर इसको माइनस H2O और यह अन्य जाकर इसके साथ जुड़ जाएगा देखिए O यह अन्य प्लस O माइनस अब देखिए अब इसको हम कार्बन डाई आकसाइड यानि CO2 के साथ ट्रिट कर दे CO2 के साथ ट्रिट कर दे और इसकी Acidic Hydrosis करा दे इसकी Acidic Hydrosis करा दे तब हमको मिल जाता है Hydrosis करा दे तब हमको मिल जाता है यह Salicylic Acid मिलता है C Double Band O Salicylic Acid जाता है Salicylic Acid यह कैसे बना अब इसको हम माइकनीज में देखेंगे तो देखिए माइकनीज में इसकी माइकनीज में पहले आप फार्मेशन आप इलेक्टो फाइल देखिए स्टेफ फार्मेशन या जनरेशन दोनों लिखिए फार्मेशन आप इलेक्ट्रो फाइल माइकनीज में देखिए हम पहले फिनाल लेते आए फिनाल लेते आए या याच या इसको हम बेस यानि या ने वह याच के साथ ट्रिट कर दें तब देखिए या आक्सिजन मोई लेक्ट्रो नगेटिए इसका इलेक्टान ले लेगा और या देखिए वह याच है इसको पकड़ कर याच वह याच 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 टूब बाहर और यह ने जाकर इसके साथ जुड़ जाएगा लेकिन हम जोड़ेंगे नहीं केवल आपको यहाँ हमको दिखाना है देखिए जब यह इसका इलेक्टान ले लेगा तो इसके पास आक्सिजन के पास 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 पाजिटीव चार्ज आक्सिजन के पास इसका इलेक्टान ले लेगा तो इसके पास निगेटीव चार्ज आ जाएगा और बाकी का आप जन्नोय इसको रहने देजिए यहीं पर अब देखिए यहां पर यदि हम इस निगेटीव को यहां पर लाएं और इसको यहां पर लाएं तो यहां पर जब यह आएगा तो यहां पर देखिए जब यह यहां पर आएगा तो यहां डबल बांड आ जाएगा और यह वाला यहां आएगा तो यहां पर इलेक्टान की अधिक्ता हो जाएगी अब यहाँ पर हमने कार्बन डाई आक्साइड लिया है यानि सी ओ टू इस सी ओ टू को हम ओ डबल बांड सी ओ लिसकते हैं यह जो होता है एसिट का भी एवियर रखता है एसिट होता हमाने इसके पास इलेक्टान की कमी होती है तब देखिए यह आक्सीजन मोई लेक्टो निटेटी है जब यह लेक्टान लेगा तो इसके पर positive हा जाएगा और यहाँ देखिए और रखतों पर इसके लेक्टान की अधिकता हो तब यहाँ अट्क करेगा देखिए जब यह यहाँ पर तो यहां पर जो है C double band O C double band O और एक इसने अपना इलेक्टान लेगा तो इसके पास माइनस होगे माइनस चाड़ जाग गया और यह यह यहां और यह double band यह अपना यहां दे दिया तो double band और एक यहां से एच रिपलेस होगा तभी नहीं यह जुड़ेगा तो यह यहां अब द पना इलेक्टान देगा और यह फिर से वापस अपनी वस्थाम चला जाएगा तब देखिये जो आप देखिये इसके बाद जब यह चला जाएगा तो यहां पर double band आ गया इसके पास निगेटिव चार्ज है क्यांकि जब यह इसका रेगा तो इसको पर निगेटिव बना लेगा और यह C double band O negative अब इसकी हम acid protonation करा देंगे तब देखिए हमारा product अब फायल बन जाएगा यह OH और इसका हम acidification करवा दें तो यह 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 पकल लेगा और यहां पर देखिए C double band O OH हो गया ना COOH हमको देखिए हमारा product मिल गया salicylic COOH और product हमारा COOH इसको salicylic acid करते हैं salicylic acid चलिए अगले reaction में हम आगला reaction बताएंगे अगले वीडियो में यह शाम का सकतर्व